हेलो स्टूडेंट्स, तो हम फिलहाल बात कर रहे हैं एप्लीकेशंस ऑफ Bernoulli's Theorem, जिसमें हम ये सारी चीज़ें डिस्कस कर चुके हैं, वेंचुरीमीटर, स्पीड ऑफ एफ्लक्स या फिर Torricelli's law, blood flow, heart attack, dynamic lift जिसमें मैग्नस इफेक्ट और एरोफॉइल का हमने डिस्कशन किया था। और फाइनली अब यहाँ पे हम स्प्रेयर और एटमाइजर जो है वो किससे काम करता है और यहाँ पे Bernoulli's Theorem आपको कहाँ देखने को मिलेगा, ये हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। उसके अलावा जो, अ, blowing off of roof tops और अट्रैक्शन बाय मूविंग train है, ये भी हम लोग इस वीडियो में कवर कर लेंगे। ओके, ठीक है। तो देखो, एटमाइजर आपने देखा होगा, जैसे बहुत से जो ऑफिशियल कुछ लोग आते हैं और वो कीटनाशक दवाइयाँ लेकर आते हैं और हर जगह पे छींटते हैं, तो उनके पास कुछ इस तरीके का मशीन रहता है जिसको वो दबाते हैं तो इसमें से एक्चुअली फ्लूइड बाहर आता है, लिक्विड बाहर आता है, ऐसे छोटे-छोटे ड्रॉपलेट्स के फॉर्म में। या आपके पास जो स्प्रे होता है, तो स्प्रे के केस में भी कुछ ऐसा ही होता है, राइट। तो इसको हम लोग स्प्रेयर बोल सकते हैं या फिर एटमाइजर। तो ये कैसे काम करता है वो थोड़ा समझते हैं। देखो, यहाँ पे फिलहाल भरा हुआ है फ्लूइड और ये फ्लूइड ही आपका बाहर आता है, है ना। यहाँ पे फिलहाल भरा हुआ है एयर, ये एयर भरा हुआ है और हर जगह पे आपका फिलहाल प्रेशर जो है वो सेम है, प्रेशर इक्वल है और आपका हर एक चीज इक्विलिब्रियम में है, रुका हुआ है। लेकिन इस मोमेंट पे होता क्या है कि यहाँ पे ये वाला जो पीछे वाला पार्ट है इसको अंदर दबाया जाता है। तो जब ये अंदर दबाया जाता है तो इसके अंदर का जो एयर है वो बाहर निकल जाता है। अब एयर जैसे ही बाहर निकलता है, क्योंकि एयर के पार्टिकल्स बाहर निकल गए तो यहाँ का प्रेशर कम हो जाएगा। यहाँ का प्रेशर कम हो गया, यहाँ पे प्रेशर उतना ही है, तो ये हायर प्रेशर से फ्लूइड जो है वो लोअर प्रेशर की ओर फ्लो होता है। फ्लूइड हमेशा हायर प्रेशर से लोअर प्रेशर की ओर फ्लो होता है। एयर के बाहर निकलने की वजह से यहाँ पे प्रेशर कम हो गया, तो ये ज्यादा प्रेशर वाला फ्लूइड जो है वो ऊपर की ओर जाएगा, कम प्रेशर की ओर। और <clears throat> air के साथ मिलके यहाँ पे बहुत छोटा सा होल रहता है, तो एयर के साथ मिलके वो छोटे-छोटे ड्रॉपलेट्स के फॉर्म में बाहर आ जाता है। तो जब यहाँ से हम इसको दबाते हैं इस डायरेक्शन में, तो इस डायरेक्शन में दबाने की वजह से इसका जो वेलोसिटी है वो बहुत बढ़ जाता है। तो एयर जो है, ये एयर क्योंकि बहुत ज़्यादा वेलोसिटी के साथ बाहर निकलता है, तो वेलोसिटी बढ़ गया, तो बर्नौलीज प्रिंसिपल के हिसाब से P plus half rho V square constant होता है। रो जी एच मैंने फिर हटा दिया क्योंकि हाइट हम नेग्लिजिबल मान सकते हैं, तो इसके और इसके में हाइट का डिफरेंस हम नेग्लिजिबल मान सकते हैं, अटैच ही रहता है। तो आपका ये इक्वेशन बन जाता है बर्नौलीज प्रिंसिपल में, P plus half rho V square plus rho g H हट गया है, वो तो वैसे भी हाइट में डिफरेंस नहीं है तो हमने इसको नहीं लिया है। P plus half rho V square constant है, क्योंकि यहाँ की वेलोसिटी आप बढ़ा देते हो पुश करके तो यहाँ का प्रेशर डाउन हो जाता है। यहाँ का प्रेशर डाउन हुआ Bernoulli's Theorem के हिसाब से, यहाँ का तो प्रेशर उतना ही है, fluid will flow from higher pressure to lower pressure, और जब ये इस डायरेक्शन में आता है, यहाँ से फ्लो होकर यहाँ पे आता है, तो ये छोटा सा होल होता है यहाँ पे, जिसमें एयर के साथ मिक्स होकर वो छोटे-छोटे ड्रॉपलेट्स के फॉर्म में बाहर आ जाता है पुश होकर।
तो ये इस तरीके से आपका स्प्रेयर और एटमाइजर काम करता है, राइट। फिर हमने कई बार सुना है कि जो जब कभी तूफान आए या फिर, अ, बहुत तेजी से हवा का झोंका आता है तो वो कई पतरे के घर के छत को उड़ा ले जाता है अपने साथ। सो वही हम blowing off of roof tops ये कैसे होता है, ये भी अगेन Bernoulli's theorem के हिसाब से ही होता है, इसका भी डिस्कशन कर लेता है। तो अगेन यहाँ पे देखो होता है क्या, जैसे तुम्हारा ये छत है, ठीक है, और हवाएँ इस तरीके से चल रही हैं। अब देखो ये जो विंड ब्लो हो रहा है वो विंड ब्लो होता है छत के ऊपर, छत के अंदर कुछ नहीं होता, छत के अंदर तो हवा रुका हुआ है। अब हवा रुका हुआ है इसका मतलब यहाँ पे जो स्पीड होगा हवा का वो बहुत कम होगा, यहाँ पे स्पीड ज्यादा होगा। Bernoulli's theorem के हिसाब से जहाँ पे स्पीड ज्यादा होता है वहाँ पे प्रेशर कम हो जाता है। तो इसका मतलब जितना ज्यादा स्पीड से यहाँ पे हवा फ्लो होगा, एयर फ्लो होगा, उतना ही यहाँ का प्रेशर जो होगा वो कम हो जाएगा। यहाँ का प्रेशर कम हो गया पर अंदर में तो स्पीड जो है उतना ही है, यहाँ पे जो भी नॉर्मल एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है वही होगा। तो अंदर वाला प्रेशर छत पे ऊपर क्यों लग रहा है, बाहर वाला प्रेशर जो है वो नीचे लग रहा था, पर क्योंकि स्पीड बढ़ने की वजह से बाहर का प्रेशर एकदम ही कम हो गया तो अंदर का प्रेशर तो उतना ही रहेगा ना। ये अंदर वाला जो प्रेशर है उसको फट से ऊपर लेके चला जाता है, और जब ये छत यहाँ से छूट के ऊपर निकलता है तो हवा उसको उड़ा ले जाता है। तो ये भी Bernoulli's theorem के हिसाब से ही आपका काम कर रहा है। लास्ट हमारा क्या है, अट्रैक्शन बाय मूविंग ट्रेन्स। तो आपने कई बार नोटिस किया होगा कि जब एक बहुत ही फास्ट मूविंग train आपके सामने से जाती है तो ऐसा लगता है कि हमको खींच रहा है, उसके अगल-बगल जो हवा है वो खींच रहा है। और छोटे-छोटे के जैसे पेपर के टुकड़े होते हैं या फिर छोटा प्लास्टिक का टुकड़ा होता है, तो वो आप साफ-साफ देख सकते हो कि वो train के साथ जाके चिपक जाता है। तो train, moving train, fast moving train क्या करता है, चीज़ों को अट्रैक्ट करता है। ये अट्रैक्शन भी आप इसके Bernoulli's theorem के हिसाब से एक्सप्लेन कर सकते हो। आगे देखो होता क्या है, जैसे कि ये आपका train यहाँ पे है और ये train आगे इस तरीके से मूव कर रही है, तो इसके पास के जो पार्टिकल्स है एयर के <clears throat> उसको भी वो ड्रैग करके फास्ट मूव कराता है, तो यहाँ का स्पीड जो है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। अब यहाँ का अगेन स्पीड ज़्यादा हुआ तो यहाँ का प्रेशर जो है वो डाउन हो जाता है। तो <clears throat> train के आसपास का जो एयर है ज़्यादा फास्ट मूव होने की वजह से वहाँ का प्रेशर काफ़ी कम हो जाता है Bernoulli's theorem के हिसाब से। लेकिन यहाँ पे साइड में जो एयर है वो उतना, वो मूव नहीं करता उतना फास्ट, वो नॉर्मल रहता है, तो वो नॉर्मल स्पीड से ही जा रहा है, बस train के पास वाला एयर जो है वो फास्ट हो जाता है। तो यहाँ का स्पीड क्योंकि कम है तो यहाँ पे प्रेशर हाई होगा, राइट। और यहाँ का क्योंकि स्पीड ज़्यादा हो चुका है तो यहाँ पे प्रेशर लो होगा। तो अब इससे होता क्या है कि फ्लूइड या एयर जो है वो हायर प्रेशर से लोअर प्रेशर की ओर मूव करती है। तो यहाँ का हवा जो है वो अंदर की ओर घुस जाता है train के पास। तो इस हवा में जो भी चीज़ें होंगी वो हवा उस चीज़ों को भी लेकर train के पास चला जाता है। तो इसीलिए हम बोल सकते हैं कि train जो है फास्ट मूविंग train, वो चीज़ों को अट्रैक्ट करता है। और ये भी आप एक्सप्लेन कर सकते हो Bernoulli's Theorem के बेसिस पे। तो इस तरीके से हमने सारे एप्लीकेशंस को समझ लिया Bernoulli's Theorem का। तो यहाँ पे एप्लीकेशंस ऑफ Bernoulli's Theorem का फाइनली आपका जो टॉपिक है वो होता है खत्म। ठीक है, थैंक यू।